लगी थी आग सपनों को, वो रात पुरानी थी, फिर एक सुबह उसने जो लिख दी, नई कहानी थी 10 दिसंबर 1914, लगबग साम के साड़े 5 बजे, वेस्ट ओरेंज न्यू जर्सी में एक बड़ा विस्वोट हुआ और दुनिया के महाना विस्कारक, थोमस अलवा एडिसन की फैक्टरी जलकर पूरी तरह तबा हो गई दिसंबर की उस रात, उनकी जिन्दगी की सालों की महनत राक में बदलती जा रही थी फैक्टरी में रखे केमिकल्स की वज़े से, आग की लफटे इतनी तेज थी, कि उसे बुजाना नामुंकिन था तबी एडिसन का 24 साल का बेटा वहाँ पर पहुंचा, तो उसने देखा कि एडिसन दूर खड़े अपनी जलती हुई फैक्टरी को देखकर मुस्कुरा रहे हैं एडिसन ने अपने बेटे से कहा, अपनी माँ और अपने सभी दोस्तों को बला कर लाओ, ऐसा नजारा फिर से देखने को नहीं मिलेगा ये समझलो हमने जो सालों से कच्राई खटा किया था, वो जल रहा है, उस दिन उन्हें 23 मिलियन डॉलर का नुक्सान हुआ दोस्तों उस वक्त एडिसन रो सकते थे, गुसे में चिला सकते थे, वो डिप्रेशन में जा सकते थे, लेकिन इसके बावजूद वो मुस्कुराए और अगली ही सुबह फिर से एक नई सुरुवात में लग गई, और अगले तीन अपते में ही एक न्यू पैटेंट फाइल कर दिया, धेट वाज फोरे ब्रैंड न्यू फोनोग्राफ, कई बार जिंदगी में ऐसा दोर आता है, जब लगता है कि सब कुछ तबाह हो चुका ह हैसी परिस्तिती में रोने से बहतर है, एक नई सुरुवात करने के बारे में सोचो, बुरे वक्त से लड़ो, क्योंकि बुरे वक्त से लड़कर जो अपना नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे, पूरे जोर से महनत करो, कल क्या होगा कभी मत सोचो, क क्या पता कल वक्त हुद अपनी लखीर बदल दे, जैहिंद वंदे मात्रम